एक जेम्स बॉंड नामक एक बहुत मशूर जासूसी फिल्म सिरीज है जिसमें जो सुपर एजेंट होता है 007 वो अपना परिचाय कैसे देता है वो कहता है माई नेम इस बॉंड जेम्स बॉंड हमारे देश की राजनीती में एक एजेंट 56 है नाम बताने की जुरत नहीं आपको मालूम है वो कौन वो परिचे उनका क्या है माई नेम इस बॉंड इलेक्टोरल बॉंड ये मैं क्यों कह रहा हूँ क्योंकि इस एजेंट ने वित्तिय वर्ष 2016-17 और वित्तिय वर्ष 2021-22 में बावन सौ करोड रुपे अपनी पार्टी के खाते में इखटे करने में ये बॉंड सफल हुआ बावन सौ करोड कहां से आया पैसा? कोई हिसाब किताब ने किस ने दिया? क्यों दिया? उसकी एवज में आपने उसको क्या बेचा देश का? कौन सी संपत्ती बेच दी? कोई हिसाब ने 5200 crores in two financial years in the coffers of the ruling party through electoral bonds without any questions, without any answers, without the country getting to know what's the quid pro quo? who did you get this money from? why did you get this money? what did you give in return? कोई जवाब नहीं और ऐसा नहीं है कि हमारे एजेंट 56 को पारदर्शिता पसंद नहीं है गुपता जी के बेटे ने किसी के PTM में 100 रुपे क्यों डाले ये जानना चाते हैं वो यादव जी की बेटी के अकाउंट में 100 रुपे क्यों आए ये भी जानना चाते हैं वो तो पारदर्शिता हम सब के लिए लेकिन इनकी पारटी के पास 500 रुपे आ जाएं 5,000 करोड से उपपर आ जाएं किसी को वो सुराग नहीं देना चाते वो ये कहते हैं और ये मानते हैं कि पूरा देश बेइमान है लेकिन मेरी इमानदारी पर आपको आँख बंद करके मुँ बंद करके कान बंद करके यकीन करना होगा ये हमारे बॉन्ड इलेक्टरल बॉन्ड एजेंट 56 का मूल मंत्र है और ये बड़ी अपारदर्शी स्कीम है इलेक्टरल बॉन्ड की अरुन जेटली जी लाये थे 2017 में साथ जन्वरी को वो दिन हमारे लोगतंत्र के इतिहास में एक बहुत गलत दिन था उस दिन से एक ऐसी परंपरा की नीव डली जिससे इलेक्टरल फंडिंग बिलकुल गैर पारदर्शी हो गई चुनावायोग सुप्रीम कोट आरबी आई सबकी कुछ आपत्यां थी लेकिन आरुन जेटली साहब आप हमारे बीच में नहीं रहे उस वक्त हमने विरोध किया था क्योंकि ये मनी बिल की तरह से ये इसको पारित करा लिया राजसभा में बिना चर्चा के हो गया क्योंकि मनी बिल पे आप कर सकते हो ये अनुच्छेद 110 के तहट इसे पारित करा दिया जब इस अनुछेत के तहट आप मनी बिल के तहट आप इसको पारित कराते हैं तो इसपे संशोधन करने की शक्ति राजसभा को नहीं होती तो संविधान की भावना पर ये बहुत बड़ा हमला भी हुआ और लोक्तंतर पर ये उसके बाद से निरंतर हमला हो रहा है एक अपारदर्शी तरीके से पैसे एक खटे किये जा रहे हैं तो आप सोचिए कि एक मनी बिल से भारती जनता पार्टी ने विधायक खरीदने सरकारें गिराने का सारा मनी जुटाने का इंजाम इस एक मनी बिल से कर दिया बाकि तमाम पार्टियां को आप जोड़ दीजिया तो भारतिय जनता पार्टी को तीन गुना चंदा इस इलेक्टोरल बॉंड से के माध्यम से अधिक मिला है तीन गुना पहले क्या होता था पहले होता था कि एक कंपनी अपने तीन साल के नेट प्रॉफित का 7.5% से जादा दान नहीं कर सकती थी 7.5% आफ नेट प्रॉफित फ्री यर्स यह रूल था लेकिन भाजापा सरकार ने वह लिमिट हटा दी अब कंपनी को यह बताना भी नहीं है कि किसको कितना चंदा दिया देखिए कितना अपारदर्शी है व्यक्ति दे सकता है कंपनी दे सकती है बिना किसी को यह बताए कि कितना दिया किसको दिया क्यों दिया इतना बड़ा बेनामी धन किसी पार्टी के खाते में आ जाए तो हमें अब सपशत तोर पे समझ में आ रहा है कि काला धन कैसे सफेद होता है जो रहुल जी कहते हैं कि वो फेर औन लवली स्कीम है तो यह फेर और लवली स्कीम का एक ज्वलंत उधारण है कि एक पार्टी के खाते में ये सारा पैसा जाता है और सफेद हो जाता है